गुना जिले में होने जा रहे नगरी निकाय चुनाव को लेकर भाजपा और कॉंग्रेस दोनों ने मैदान संभा लिया है जहां एक और कॉंग्रेस ने अपने 37 वाडों की प्रत्याशियों को लेकर एक चुनाव कारले की शुरुआत कर दी है तो वहीं भाजपा भी CM शिर्वराज का मेगा शो गुना शहर में करा कर अपने उम्मीदवारों के पक्ष में माहौल तयार करेगी इसके लिए CM शिर्वराज सिंग चोहान 26 को गुना आ रहे हैं वहीं कॉंग्रेस अपने राजा दिगविजा सिंग और उनके पुत्र जैवर्धन सिंग की ताकत पर मैदान में बाजी जीतने का भरोसा जता रही है आपको बता दे कि गुना जिले में नगरिय निकाय चुनाव जिनमें की शहर की नगर पालिका और जिले की चार नगर परिशद के लिए चुनाव होना है इसी को लेकर राजनेतिक दल अब मैदान में दिखना शुरू हो गए है जिसमें शुकरवार को कॉंग्रिस की ओर से अपने चुनाव कारले की ओपनिंग के साथ ही सभी वार्डों में सक्रियता बढ़ा दी गई है वहीं भाश्पा की उमीदवार भी अपने अपने स्तर से वार्डों में चुनाव प्रचार में जुट गए है आज जिला कॉंग्रिस कमेटी द्वारा नगर पालका के चुनाव दंचालन के रिए कारले के और गाटन के अफसर पर मैं सभी प्रत्याशियों को सुप्वामना देता हूँ साथ ही आपने जो बात पूछी है कि कौन-कौन प्रत्याशियों ने गौंगरिस को समर्टन किया है तो हमारे बार नम्मर 17 सी श्री लक्ष्विट और असिया जी निर्दलिये प्रत्याशियों थी गौंगरिस से टिकेट मांग नहीं थी लेकिन हमारे नेत्रत्म ने चैन समी प्रत्याशि वो नोने अपना समर्टन देने का अचन दिया है इसी तरह से हमारे बार नम्मर 9 में श्री भीरन दुझाची ने टिकेट मांगा था बन्मारी लाल दुझाची को पार्टी ने टिकेट दिया लेकिन भीरन दुझाची बूट गए और अपना नाम बाकिस नहीं लेकिन हमने आज जब उनसे प्रात्तना की तो नोने भी अपना समर्टन बन्वारी लाजी ओजाजी को दिया है मैं और भी जो हमारे साथी कॉंग्रेस के जो निर्दली रह गए हैं हम उनके संपर्क में हैं और पुरा प्रयास करेंगे कि कॉंग्रेस का कोई भी वागी उन् प्रात्तना करने लेंगे